ये कोमा में चला गया था, इसके ब्रेन में चोट लगी थी, डॉक्टर ने बोला था कि ये 10% चांसे इसके बचने के, डॉक्टर ने बोला था कि डैमेज हो चुकिया, ये आंक कभी नहीं खुले थी, जब भी मैं पूछती थी कि डॉक्टर ऐसी ये कंडिशन तो वो यही बो जैसे मुझे ही उन्होंने बोले है, और मुझे जब यहां से गई तब खुशीं से गई, शे ने इसको पूरी तरह से चंगा कर दिया, जब जनवरी 2017 में आपके बेटे का एक्चिएंट हुआ, क्या हुआ उसके बाद? इसका एक्सिडेंट 2011 में हुआ था और ये पदी कोमा में चला गया था, इसके ब्रेइन में चोट लगी थी इसका एक्सिएंट कैसे हुआ था यह सुभा स्कूल गया था प्लस टू में पढ़ता है और सुभा स्कूल गया और यह भी बाइक पर पर सामने से भी बाइक आ रही थी और यह बाइक के साथ तक्रा गया और इसके ब्रें में चोट लगी और जब आप इसे डॉक्टर के पास हॉस्पिडल में लेकर गये डॉक्टर ने चेक किया तो क्या बताया डॉक्टर ने यहां गुर्दासपुर में जब लेके गये थे तो उन्होंने जवाब दे दिया और बोला कहीं और ले जाओ इसकी कंडिशन बहुत खराब है तो अमरे सर लेके गये तो वहां डॉक्टर दॉक्तर ने बोला था कि 10% चांस आइसके बचने के 90% कोई चांस नहीं है क्योंकि इसके ब्रेन में बहुत ज्यादा चोट लगी है दिमागं ब्लीडिंग होने की वज़ा से बंचुके हैं हां बंच और दिमाग की जो नसे वह ब्लॉक हो चुकी थी जी और जो इसकी लेफ कैसे फिर इनको कैसे खाना किलाते कैसे इसकी केर करते थे आप बताईए कुछ दिन तो यह वेंटिलेटर पर रहा तो उसके बाद थोड़ी इसकी कंडिशन ठीक हुई तो रूम में उन्होंने शिफ्ट किया तो हम मतलब पाइप डाली थी एक नाक में जैसे वह फीड पाइप चलेगा कि मेरे गले में क्या मतलों कुछ इसक्रीशन वगरा जैसे हम घूमते फिरते हैं तो हमारा तो थूख चला जाता ना अंदर तो इसको तो कुछ नहीं पता चलेगा इसकी सांस बंद हो सकती है क्यूंकि दिमाग में चोट लगने के कारण दिमाग के अंदर जो जब ही मैं पूछती थी कि कि दॉक्टर कैसी है कंडिशन तो वह यहीं बोलते थे कि खुदावर भ्रोसा रखो प्रेयर करो ऐसे जो पेशन्ट होते है यह मिरिकल ही होता है कोई हम कोई कर अदिन ही इसकी दिन होती कि अपकोमा से बाहर आएंगे और कोमा में गया व्यक्ति गलेफिज़ा हो तटी आप만 बत兩则 हो आगाला कोई अपने अपने आप खाना नी खाना पूरी तरह दुरी तरह की दुरॉंटी है नहीं है कि कब यह कोमा से भाहराएका महीं और महीनों में है में कुछा निकल सकती। कोमा भी रह सकता है हां वह तो बोलते थे कि मतलब ऐसे चोट लगी है इसके ब्रेंड में कि यह कोमा से बाहर ही नहीं आएगा अगर आभी गया तो यह पूरी तरह पागल है यह बच्चा ऐसा क्या करेंगे मुझे तो नहीं कहते थे मेरे रिष्टेदारा को बताते थे कि यह यह पूरी तरह पागल है और परमेशर ने इतना बड़ा जबतकार किया जब ऐसा बोलते थे डॉक्टर आपको आपके बेटे की हालत के बारे में तो आप क्या सोचते थे क्या बीती थी आपके उपर बहुत क्लीफ होती थी लेकिन फिर भी मुझे परमेशर पर भरोस्ता थ यहां गवाईयां देखी थी कैसे मतलब लोग ठीक होते हैं और खुदा मतलब इतने बड़े-बड़े काम करता है और मैं बॉन क्रिश्चन हूँ और मैंने बाइबल में भी पड़ा है कि कैसे वो मुर्दों को जिंदा कर देता है तो वो विश्वास था मेरे दिल में और आ आपको ऐसा बोल दिया था हाँ पहले दिन बोला था कि 10% चांस है लेकिन जब 26 तीन हुए इसको एडमेट हूँ है तो फिर तो डॉक्त ने मतलब पूरी तरह उसको ने बोल दिया कि आप ले जा सकते हैं इसको मैं कोई गरंटी नहीं देता है इसकी कंडिशन नहीं मतलब कं इसकी इंफेक्शन पता नहीं कहां से आई जारी इतनी इंफेक्शन थी और जनवरी के महीने में इसको इतना बुखार हो जाता कि पूरा नंगा करके इसको ठंडे बानें की पट्टिया रखते थे और इतना ये मतलब प्रॉबलम थी कि मैं देख नहीं पाती थी इसको इसको चंगा किया फिर ये ब्रदर जब 26 तीन हुए तो इसको दुबारा से लेगे आइसियू में क्यूंकि इसकी हालत बहुत खराब होगी थी तो उस तन मैं चर्च आई थी यहां खंड़ा में तो मैं पूरे रस्ते भी रोती हुई आई रस्ते में भी सब लोग मुझे द इसको बचल करने के बाद जब ऑड़ों ने बोला कि डेथ की स्पिरेट को कैंसल करता हुई तो यह वच्छ वचिन मैंने अपने बेटे के लिए रसीव किये और मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे ही उन्होंने बोले है मतलब मुझे लगा ही नहीं किसी और को बोले है मुझे तो ऐसा लगे जैसे मुझे ही बोले है और मैं इतना खुशी से पागल होगी मतलब मैं अपना सारा दुख बूल गई और मुझे जब यहां से गई तब मैं खुशी से गई मतलब मुझे मैं बता नहीं सकती कि कितनी खुश थी मैं और वहां जाकर जब सब रिष्टेदार कठे हुए थे आये थे और एक डॉक्टर भी बाहर से बुलाया हुए था डॉक्टर ने बोला कि आप यहां से चंदीगर ले जाओ तो इसके पापा बोले थे कि इसकी कंडिशन बहुत खराब है कैसे ले जाएं तो रस्ते में कुछ हो जाएगा तो वह डॉक्टर बोले कि अगर आप बोल रहे हो कि इसकी खराब रस्ते में यहां भी इसका बचाफ तो है नहीं है जैसे इसकी कंडिशन है बचना तो यहां भी नहीं है अगर इसकी होगी खुदा के गरमे उमर तो यह कुछ नहीं होगा तो वही ब्रदर जब मैंने यहां से वो मिटिंग अटेंड करक तो मैंने वो रसीव किया और मुझे लगा कि मुझे ही बोला मेरे बेटे के लिए यह और क्या हुआ जब उस प्रात्ता को रसीव करने के बाद अपने बेटे के पास वापिस गय तो तो ब्रदर हमने सुभा ऐसा किया कि अबुलेंस मगवाई और चार मांटबजे ले गए और रस्ते में जाते जाते इसका सारा कुछ कंट्रोल हो गया मतलब जो स्टाफ साथ किया था वह भी हरांता कि यह मतलब हॉस्पिटल निकालते ही सब हो गया जब यहां से गई तब इसकी कंडिशन मतल नॉर्मल हो रही थी मुझे जाते ही मैं जब आइस्यू में गई स्टा बाहर होना शुरू हो चुका है और उसके कितने दिन के बाद आपका बेटा कोमा से बाहर आया यह ब्रदर जब हम वहां लेगे तो जाते पहले जब एडमिट कराया तो डॉक्टर बोले थे आप तो बोल रहे कंडिशन बड़ी खराब है यह तो पेशन्ट नॉर्मल है और यह कोमा की बात है तो यह तो पता नहीं आएगा यह नहीं आएगा कोमा से यह इसके प्रेंट की आसी कंडिशन है तो पर जब हमने वहां एडमिट करवा दिया और दूसरे तीसरे दिन इसने पहले अपनी टांग हिलाई फिर बाजू राइट हिलाई फिर ऐसे दिरे-दिरे करक तो परमेशन ने इसे चंगा कर दिया और उसके बाद कितने महीने के बाद आपका बेटा कोमा से पूरी तरह से बाहर आ चुका था ब्रदत करीबं धाई महीने के बाद यह पूरी तरह से नॉर्मल हो गया जबके डॉक्टर ने बोला था कि इसकी कोई कैरेंटी नहीं होती यह पहीनों चलेगा या सालों ही इसको कोमा में रहना पड़ेगा जीजीजीए उस प्रात्ना के बाद आपका बेटा कोमा से बाहर आया बाहर आ गया परमेशन ने इसको पूरी तरह से चंगा कर दिया तारीफ करें पहले अपने हादों को उठाए जोर से जोर से चीवित प कि अँग देखो, फुदा की दजाद के काम दे खो ब्रदर को माइड देना अभी आप आप बिलकुल हीलो चुके जबू चुके हैं तुप घुंचे, ब Σपाहाई हालीलुया बोले है उची वाज में हालीलुया Kुदा की दजाद के काम जो पूरी तरह से कॉमबा में रहा, पूरी तरह से कॉमबा में था, कोई सुथबुत नहीं, पूरी तरह एक डेट बॉड़ी की तरह ये बिस्तर के उपर थे और इनकी मदर बता रहे कि जब यहां से प्रातना अटेंड करके ये वापीस गये, तो सेम डे उसकी हालत में सुध होना शुरू हुआ, दाई महीने के बाद इनका बेटा पूरी तरह से कॉमा से बाहर आकर आपके सामने खड़ाएं और गवाई के साथ खड़ेयां अपने हाथों को उठाएं और जो और से परमेश्य के नाम को महिमा दे, ब्रदर आप बताईए, अभी आपकी हालत कैसी है, अब मैं बिल्कुल थीक हूँ, अभी आपके जैसे पहले आपकी आँख भी खराब हो चुकी थी, लेफ्ट आंख डॉक्टर ने बोला पूरी तरह से डेम जाए, वो आँख भी बिल्कुल थीक है, डॉक्टर ने बोला था कि ये ठीक नहीं होगी, ये बंदी रहेगी, बट अब भी डॉक्टर को चेकर आए, तो ये बोलते हैं, कि दीरे दीरे ठीक हो जाएगी, और जो दिमाग की नसे ब्लॉक थी, वो भी पूरी तरह से साफ हो चुके है, बिल्कुल क्लियर हो चुके है, अभी आपको कोई बीमारी नहीं है, अभी मैं बिल्कुल थीक हूँ, आप चलिए जड़ा, आप चल के दिखाएए, तारीफ करें, और इनको स्टेशर के उपर चर्च में लाए थे, कॉमा से निकल के व्यक्ति आपके सामने खड़ा है, आपकी तारीफ उची होनी चाहिए, जोर से खड़े होकर अपनी जगाप, खड़े होकर अपनी जगाप, अपनी जगाप, खड़े होकर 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 अपनी जगाप, खड़े ने इनको खड़ा किया, साथ बार हालेलुया बोले, जोर से तालिया, जोर से, जोर से, हालेलुया, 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 थैंक्स करें, जोर से अपने हाथों को उठा के तालियों के, साथ इस बड़ी टेस्मनी के लिए अपने हाथों क भ cookies एंज परमेशा के ढमों को हिमा दें आप आप क्यों बहुब आप क्यों रहे है अप कियो रहे हैं अप हुशी खुशी हो इहा है मिरे को कि युदा ने मेरे लइफ में तो के बया कारे किया तारीफ करें जोर से अपने हदों को उठाए आप क्या कहना जाते लोगों को किया बताना चाते परमेशन सब के सुनता है आप आपी थे बहुत गुनागार थे फिर भी खुदा ने मेरे बच्चे के जीवन में इतना बड़ा काम किया कि मैं सारी जिंदगी भी भूल सकती जो परमेशन ने मेने साथ बलाई की है मैं यही कहूंगा कि मैंने सारे पाप करके देखे बट जो मज़ा पिरिचल लाइफ में ना वो किसी लाइफ में नी है तारीफ करें चोर से अबने हतों को उठें हलेलुया जोर से जोर से नाज से हुए सब सब परमेशन का थैंक्स करें जोर से ताजय के साथ इस बड़ी कवाही के लिए वो व्यक्ति कोमा में रहा और जैसे ही इनके मदर यहां से प्रात्ना रेसीव करके वापिस गय तो उसके बाद इनका बेटा कोमा से बाहर आया डेथ बेट से उठा इनकी दिमाग की नसे ब्लॉक थी वो खुल चुकी है जो प्लॉट्स बने थे वो क्लियर हो चुके है और इनका बेटा बिलकुल ठीक है और उस पूरी तरह से डेट था और परमेशन ने एक मुर्दा में जान डाली है यह बहुत बड़ा मिरेकल बहुत बड़ी टेस्मन ही है अपने हाथों को हिलाते हुए जोर से ताल्यों के साथ परमेशन की महिमा करें आप देख सकते हैं कि उनके चेहरे पर खुशी को उसके आनन्द को कैसे परमेशन ने उनको जंगा किया उनको जीवित किया एक नया जीवन दिया है इस बड़ी गवाही के लिए सब जोर से परमेशन का थैंक्स करें सब सब परमेशन की जोर से ताल्यों के साथ तारीफ करें